हेलो फ्रेंड्स, मैं Rajesh Kumar Nehra, founder faculty Mothers Education Hub, आप लोगों का इस wifistudy यूट्यूब चैनल पे हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं SSC cgl 2020 की फाइनल चेकलिस्ट अब maths की क्या होनी चाहिए। जिस तरीके से आपने देखा दोस्तों कि SSC cgl 2019 का दो तीन दिन पहले ही रिजल्ट आया और उसमें जो कट ऑफ है वो 624 नंबर आउट ऑफ 700 गई है। उसके बाद मैं आप लोगों को एसएससी के लिए पढ़ाता हूं तो मेरा ये दायित्व बनता है और मुझे मतलब मन ने भी कहा मेरे कि आप एक फाइनल चेकलिस्ट जरूर स्टूडेंट्स को दें जो फ्रेशर्स हैं, चाहे वो कुछ भी कई दिनों से तैयारी कर रहे हैं या जिनका दूसरा चांस है, पहला चांस है या तीसरा चांस है। तो दोस्तों हम इस क्लास को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जो लोग मेरे बारे में नहीं जानते सबसे पहले वो जान लें ताकि आपको पता लगे मैं चेकलिस्ट जो दे रहा हूं क्या वो कितनी ऑथेंटिक है। मैं Rajesh Kumar Nehra, founder faculty Mothers Education Hub Jaipur, SSC selected 2010-11 और जब से 2010-11 से सिलेक्ट हुआ हूं तब से रेगुलर SSC cgl स्टूडेंट्स को maths पढ़ा रहा हूं। और दोस्तों मेरे स्टूडेंट लास्ट तीन से चार साल से लगातार maths में 250 में से 250 मार्क्स ला रहे हैं और अच्छी अच्छी पोस्ट पे सिलेक्ट भी हो रहे हैं। तो पिछले 10 साल में जो स्टूडेंट्स के साथ मेरी जर्नी रही, मैंने खुद ने सिलेक्शन लिया, तो वो बातें क्या थी कॉमन कि आपको भी वो अपनानी चाहिए, वो गलतियां नहीं करनी चाहिए, उनकी बात आज की क्लास में हम करने वाले हैं। तो ध्यान दो दोस्तों, सबसे पहले थोड़ा सा ध्यान दे लो। आप लोगों को मैं पता है कि कंप्लीट मैथमेटिक्स कोर्स करवाता हूं, जो course SSC CGL, pre mains, CPO, CHSL और सीडीएस के लिए होता है। Unacademy पर मेरा नया जो बैच है दोस्तों, वो आपको पता है कि Unacademy पर मैं शाम को बैच पढ़ाता हूं, जिसका टाइमिंग होता है शाम को 9 से 10। इस बैच में हम कंप्लीट एसएससी फाउंडेशन बैच यानी zero to hero level study करते हैं। जीरो टू हीरो लेवल का मतलब है सबसे पहले बेसिक बिल्ड करना, उसके बाद जो एग्जाम में रेगुलर क्वेश्चन आ रहे हैं उनकी ट्रिक्स समझाना, और फिर एग्जाम के लेवल से थोड़ा सा ऊपर लेवल तक आपको पढ़ा देना ताकि एग्जाम में जाके आपका डर जो है वो जीरो हो जाए। इस बैच को जो मेरा मेन मकसद है दोस्तों, मैं इसको एसएससी का ट्रेनिंग प्रोग्राम बोलता हूं। जिस स्टूडेंट ने इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को कंप्लीट कर लिया उस स्टूडेंट्स के लिए मेरी गारंटी है कि उसका maths का डर जो है वो खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये कब आ रहा है बैच दोस्तों? ये बैच आ रहा है 6 जुलाई को। ये बैच कब आ रहा है? 6 जुलाई को शाम 9 बजे से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। और इस बैच को ज्वाइन करने के लिए Unacademy पे जो आपको कोड लगाना है वो नेहरा 10।
इस बैच की हाईलाइट्स हैं, पूरा batch basic to high level होगा। SSC CGL टीयर वन और टीयर टू दोनों की बात करेंगे। इजी और टफ क्वेश्चंस की हम बात करेंगे कि एग्जाम में कैसे सोल्व करें। 305 लाइव लेसन होंगे, 400 प्लस क्वेश्चन की आपको प्रत्येक चैप्टर पर पीडीएफ मिलेगी, जिसमें लास्ट 10 ईयर के एसएससी और सीडीएस के जो क्वेश्चंस हैं वो इंक्लूड होंगे। कैसे ज्वाइन करें इस बैच को, तो Unacademy ऐप डाउनलोड करें, एसएससी एग्जाम गोल सेलेक्ट करें, प्लस पर जाकर दोस्तों गेट सब्सक्रिप्शन करते समय आपको कोड लगाना है नेहरा वन जीरो, नेहरा वन जीरो। कोड लगाने पर क्या होगा, पहला आपकी फीस जो तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ है वो दो सौ तिरानवे रुपए पर मंथ हो जाएगी। दूसरा, सब्सक्रिप्शन पर आपको फोर मंथ जो है एक्स्ट्रा मिलने वाले हैं जब आप वन ईयर या टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लेंगे। ठीक है, तो सारे स्टूडेंट्स आज ही जाएं और कोड लगाकर सब्सक्रिप्शन ले लीजिएगा। अब बात करते हैं maths की चेकलिस्ट। चेकलिस्ट का मतलब अब हमें क्या पढ़ना चाहिए। अब तक हम जो पढ़ रहे थे बहुत अच्छा था, हमें क्या पढ़ना चाहिए दोस्तों। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं जिनका बेसिक अच्छा नहीं है उनको क्या करना चाहिए। जिनको तीन पार्ट में बात करूंगा। पार्ट ए होगा बेसिक ठीक करने के लिए क्या करें। दोस्तों बेसिक ठीक करने के लिए मैं आपको शाम को तीन बजे wifistudy पर पढ़ाता हूं, तीन बजे wifistudy पर पढ़ाता हूं, उसकी प्लेलिस्ट देख लो, ठीक है। और शाम को नौ बजे Unacademy पर पढ़ाता हूं, शाम को नौ बजे Unacademy पर पढ़ाता हूं। तो यहां से जो मैं पढ़ाता हूं, चाहे आपने ज्वाइन कर रखा है नहीं कर रखा, यहां जो भी मैं पढ़ाता हूं उन टॉपिक की उन टॉपिक की टाइप वाइज पीडीएफ मैंने अपलोड कर रखी है, ठीक है। उन टॉपिक की टाइप वाइज पीडीएफ्स मैंने अपलोड कर रखी है कोर्स के अंदर, उनको आप डाउनलोड कर लो, प्रिंट निकाल लो और कम से कम दो बार कर लो। ऐसा करते ही आपका बेसिक स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, आपको एक अप्रोच पता लग जाएगी कि मुझे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे करने हैं। ये आपकी चेकलिस्ट का पहला पार्ट है जो आपको करना है। दूसरा काम क्या करना है मेरे प्यारे साथियों, दूसरा काम आपको करना है 2020, 2019 और 2018 के प्रीवियस ईयर पेपर करने हैं। प्रीवियस ईयर पेपर करने हैं। 2020 का एसएससी सीपीओ और सीएचएसएल का पेपर हो चुका है, कुछ पेपर सीएचएसएल के हो चुके हैं, वो करने हैं। एसएससी सीपीओ और सीएचएसएल के कुछ पेपर सीपीओ कंप्लीट हो चुका है, सीएचएसएल के कुछ पेपर हो चुके हैं, वो आपको करने हैं। 2019 के कौन से पेपर करने हैं?
तो ध्यान दो, देखो 2019 के अंदर एसएससी सीजीएल हो चुका है, प्री और मेंस दोनों वो करना है, सीपीओ करना है और सीएचएसएल करना है, ठीक है। 19 और 20 के ये सब पेपर करने हैं और 18 और 17 के जो पेपर करने हैं दोस्तों वो ओनली करने हैं एसएससी मेंस 2017-18 का बस। ये आपको प्रीवियस ईयर्स पेपर में करना है। 2020 के एसएससी सीपीओ और सीएचएसएल के paper, 2019 SSC CGL pre mains CPO और सीएचएसएल, और 2018 और 17 के एसएससी मेंस के पेपर, जो ये सारे पेपर टाइप वाइज मैंने यहां जो पीडीएफ अपलोड कर रखी है उसके अंदर भी है, वहां भी आपके एक बार होंगे, बट एक बार यहां से आपको दोस्तों यहां से डेली ये जो पेपर्स हैं ये जब आप देखेंगे तो ये पेपर जो हैं इनमें से डेली दो पेपर आपको सोल्व करने चाहिए। दो डेली के दो पेपर पर डे के, दो पेपर का मतलब एक में 25 क्वेश्चन होते हैं तो 50 क्वेश्चन यहां से आपको पर डे के डेली करना चाहिए। यह आपकी चेकलिस्ट का, maths की चेकलिस्ट का पार्ट नंबर टू है। पार्ट नंबर थ्री क्या है? तो पार्ट नंबर थ्री जो है दोस्तों, पार्ट नंबर थ्री है मॉक टेस्ट। पार्ट नंबर थ्री है मॉक टेस्ट। मॉक टेस्ट जरूर देने हैं, एक मॉक टेस्ट आपको वीकली देना है, सप्ताह का ओनली एक वीक टेस्ट देना है। और उस टेस्ट को देने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसका एनालिसिस। आप एनालिसिस जरूर करें। कैसे करना है, उस पेपर को आप दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। एक वो पार्ट है जो सही हो गए, एक बार तो उनको करना है, ठीक है। दूसरा पार्ट वो है जो गलत हो गया, एक बार उसको भी करना है, सीखना है। तो ये काम हो गया सही गलत का। उसके अलावा क्या करना है वो ध्यान दो। देखो सबसे पहला काम जो है वो है आपको maths और रीजनिंग में, maths और रीजनिंग में दो या तीन क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे, दो या तीन क्वेश्चन जो टाइम टेकन थे, यानी आपको जब आपने जब उन क्वेश्चंस को किया तो आपका टाइम लगा, आपको आ तो रहे थे वो क्वेश्चन बट आपको टाइम लगा। तो उस टाइम को कम करने के लिए क्या करें, तो दोस्तों उसी टाइप के, सेम टाइप के जो क्वेश्चन एग्जाम में आपके मॉक टेस्ट में था, सेम टाइप के, उस सेम टाइप के आपको उसी दिन चार से पांच क्वेश्चन करने हैं।
जैसे मान लो बोट और स्टीम का जो दिया वाला क्वेश्चन था, जिसमें आपको तीन बार डिस्टेंस इक्वल करके और सोल्व किया आपने, वो क्वेश्चन आप जब एग्जाम में किया तो आपको टाइम लगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, उसी टाइप के, यानी जो दो या तीन स्पीड दे उस टाइप के आपको चार से पांच क्वेश्चन लगाने हैं। जैसे मेंसुरेशन का क्वेश्चन था कि सिलेंडर को कट किया और उसमें से आधा कट करने के बाद क्यूब बाहर निकाल लिया, तो फिर उसी टाइप के यानी कट करके कुछ निकालने वाले क्वेश्चन, एरिया वाले क्वेश्चन, वॉल्यूम वाले क्वेश्चन, चार पांच क्वेश्चन और करने हैं ताकि आप उसमें परफेक्ट हो जाएं। यदि हर टेस्ट में ये काम करते गए ना तो आपको स्कोर जो है वो अच्छा होगा। दोस्तों अब जो सिनेरियो है इसके अंदर maths में आपको 250 प्री के और मेंस के मिला के जो नंबर है वो 250 में से 250 मार्क्स लाने ही होंगे यदि सिलेक्शन एसएससी में लेना है तो। तो ये चेकलिस्ट है छोटी सी पर है बड़ी मस्त। दोस्तों ये समय है, कोरोना काल है, घर के अंदर बैठे हो और स्टडी कर रहे हो तो इसका फायदा आप उठा सकते हो। आप लोगों के लिए हम रेगुलर लगे हुए हैं, मैं तो कम से कम लगा हूं तीन बजे और शाम को नौ बजे आप लोगों के लिए रेगुलर क्लासेज लेता हूं। संडे भी अब तो क्लासेज हो रही है, आपको पता है तो ठीक है। तो आप लोग रेगुलर जुड़े रहो, प्रैक्टिस करते रहो। हाँ ये बात कंफर्म है, यदि आप दोस्तों कुछ स्टूडेंट सोच रहे हैं सर सिलेबस पूरा होगा या नहीं होगा एग्जाम से पहले, दोस्तों अभी यदि आप स्टडी स्टार्ट कर रहे हो और आपको यदि सिलेबस पूरा करना है तो तीन बजे wifistudy और शाम को नौ बजे Unacademy, दोनों क्लास ज्वाइन कर लो, एग्जाम से पहले पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। और वैसे लगभग कोर्स मैंने पढ़ा दिया है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हो, वहां से भी कर सकते हो। पर दोस्तों यदि आप लाइव पढ़कर मेरे साथ अपनी तैयारी को कंटिन्यू चार चांद लगाना चाहते हो, अपने सपने पूरे करना चाहते हो और मेरा जो 10 साल का एक्सपीरियंस है उसको यूज लेके आप चाहते हो कि आपका सिलेक्शन फर्स्ट चांस में हो जाए, तो शाम को तीन बजे और शाम को नौ बजे मिलना नहीं भूलें। दोनों क्लासेज को अपने मोबाइल में सेव कर लें कि तीन से चार और शाम को नौ से दस, तो एक ही काम करना है, maths पढ़नी है। और एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं बताऊं, जो सबसे बड़ी गलती जो स्टूडेंट्स कर रहे हैं, सबसे बड़ी जो गलती आप लोग स्टूडेंट्स कर रहे हो वो ये है कि जब भी आप कोई बुक को पढ़ते हो, तो जैसे आपने ज्योमेट्री पढ़ा, तो दोस्तों ज्योमेट्री यदि आपने मेरे से एक बार पढ़ लिया है तो आप जो मेरे से पढ़ चुके हो उन्हीं बुकलेट को चार से पांच बार करो।
समझ रहे हो बात को? जो बुकलेट्स मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूं उन्हीं बुकलेट्स को चार से पांच बार करो, फिर वीडियो देखो, फिर वीडियो देखो। ऐसा नहीं कि फिर एक टीचर से और, दो से और, तीन से और, पांच से और पढ़ लिए। ऐसा करोगे तो कभी कोई सब्जेक्ट नहीं आएगा। इसलिए जो भी टीचर जिससे भी आप पढ़ते हो, चाहे मैं हूं चाहे कोई और हो, आपके maths के मैक्सिमम, हर सब्जेक्ट के मैक्सिमम दो टीचर होने चाहिए। ठीक है, maths हो चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, मैक्सिमम दो टीचर होने चाहिए कि हाँ ये चैप्टर कम समझ में आया तो यहां और पढ़ लिया। बट वो जो कंटेंट है उस कंटेंट को किसी एक टीचर के कंटेंट को आपको पकड़ना है और उसी को तीन बार, चार बार, पांच बार करना है। ऐसा नहीं कि दस टीचरों का कंटेंट आपने इकट्ठा कर रखा है और एक का भी पूरा नहीं कर पाए। बात नंबर एक। बात नंबर दो, स्टूडेंट सोचते हैं कि सर मॉक टेस्ट कितने दें, तो मॉक टेस्ट अभी एक ही दें। कब दो देने कब तीन देने मैं अपने आप लाइव आके बता दूंगा। अभी एक मॉक टेस्ट देना है सप्ताह का, पर हां उसका एनालिसिस पूरा करना है, जो बातें मैंने दोनों सिखाई वो। तीसरा, सर डेली मॉक टेस्ट के अलावा क्या पढ़ें, तो डेली बेसिक्स तो टॉपिक्स वाइज पढ़ना ही है, टॉपिक वाइज बेसिक पढ़ना ही है। कैसे पढ़ना है? जो टॉपिक रनिंग चल रहा है, लाइव चल रहा है, उसको तो लाइव पढ़ना है, और जो चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं उसके पर चैप्टर दस क्वेश्चन करने हैं। दस क्वेश्चन पर चैप्टर पर डे करने हैं रिवीजन में, ये रिवीजन में करने हैं। लाइव वाला तो पढ़ना ही पढ़ना है, रिवीजन में पीछे जो पढ़ चुके हो उनके दस क्वेश्चन पर डे और करने हैं, सारे चैप्टर के दस, टाइम एंड वर्क दस, परसेंटेज दस, सीआईएसआई दस, जो भी चैप्टर हो चुके हैं प्रत्येक चैप्टर के दस दस क्वेश्चन। और नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नेक्स्ट पॉइंट है पचास क्वेश्चन का मतलब हो गया पच्चीस क्वेश्चन वाले दो पेपर, प्रीवियस ईयर्स पेपर, ये जरूर करने हैं। ये YouTube पर वीडियो सॉल्यूशन मिल जाएगा, मैंने सारे करवा रखे हैं, मेंस के भी करवा रखे हैं, सीपीओ के भी करवा रखे हैं, सीएचएसएल के भी करवा रखे हैं, सारे पेपर्स करवा रखे हैं जो आपको करने चाहिए। तो दोस्तों ये समय आ चुका है कि अपने सपनों को पूरा करने का, अपने माँ-बाप के सपने जिन्होंने अपने सपने काटकर आज हमें स्टडी करवा रहे हैं, उन्होंने कभी इतना अच्छा मोबाइल या टैब खुद यूज नहीं लिया, आज आपको लाके दे रहा है कि आप लोग स्टडी करें, तो इसको किसी और यूज की बजाय सही यूज में लगाएं। और दोस्तों आज जरूरत है आपकी देश को। आज यदि आप ये पीढ़ी जो युवा पीढ़ी है ये नहीं पढ़ी और नहीं एजुकेशन ली तो जैसे कोरोना जैसा काल दोबारा यदि कभी कोई आया तो ये देश टूट जाएगा। इसलिए दोस्तों देश को बनाए रखने के लिए एक अच्छे लोगों की जरूरत है और वो आप हो। आप अपने आप को जब सिलेक्शन लेके उस एडमिनिस्ट्रेशन में लेके आएंगे, देश की सेवा में जब लगाएंगे, तब ये देश आगे बढ़ेगा।
आज आपको दिखाना है उन लोगों को जो आपसे जलते हैं, जो आप लोगों को देखकर ये लगते हैं या डायलॉग मारते हैं कि ओहो कितने दिन हो गए, अब कब इसका सिलेक्शन होगा भाई। दोस्तों ये छोटे छोटे पॉइंट जो बुआ फूफी आपके पड़ोसी ताऊ ताई मारते हैं, उनको अपने दिमाग में तीर की तरह लगाओ कि यार इसने क्यों बोला ऐसा, अब की बार एसएससी फाड़ के दिखाऊंगा और जब तक एसएससी को तोड़ूंगा नहीं तब तक छोड़ूंगा नहीं। अपने जो भी सुख सुविधाएं उनको छोड़ दो। अगले आने वाले चार महीने एसएससी प्री, तीन महीने मान लो मैक्सिमम तीन महीने हैं प्री के, दो महीने मेंस के, पांच से छह महीने आपको स्टडी करनी है और सिलेक्शन आपके हाथ में होगा। क्या चेकलिस्ट है वो मैंने आपको बता दी है, आपको क्या करना है ये ध्यान रखना है, क्या नहीं करना है ये भी मैंने बता दिया है। एक ही बुक पढ़नी है, चाहे वो किसी भी टीचर की होगी, एक टीचर मैक्सिमम दो से पढ़ना है, बट पढ़ना जो है वो कम से कम चार से पांच बार पढ़ना है। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन जरूर करके जाने हैं, कुछ करो ना करो, पूरा जो बेसिक्स आपको पढ़ाया गया, बुकलेट्स जो दी गई उनको एक ही बार सोल्व किया, कोई दिक्कत नहीं, पर प्रीवियस ईयर्स पेपर जरूर करके जाना उन्नीस और बीस के कम से कम। समझ रहे हो, कहीं ऐसा नहीं हो कि 19-20 का जो पेपर है, क्योंकि नया जो पैटर्न है टीसीएस का उसमें यही है कि जो अब तक 17, 18, 19 में आया वही रिवाइज हो रहा है, इसलिए वो जरूर करके जाना है। कुछ लोग प्रीवियस ईयर्स पेपर को हल्के में ले लेते हैं कि ये तो आ चुके हैं अब थोड़ी आएंगे। अरे भाई वो ही आएंगे और वो आगे तो तब क्या करोगे? तो जो कट ऑफ आज 630 नंबर 624 नंबर जा रही है 700 में से, उसका कारण वही है क्योंकि पेपर प्रीवियस ईयर्स आ रहा है। समझ रहे हो? और दूसरा, दूसरों को मत देखना कभी भी कि ये क्या कर रहा है ये क्या कर रहा है। आपको हमेशा अपने खुद के रिकॉर्ड तोड़ने हैं। कोई भी आप स्पोर्ट्स में देख लेना, कोई भी स्पोर्ट्समैन कब जीतता है? जब वो डेली अपने रिकॉर्ड तोड़ता है। समझ रहे हो? तो आपको सिलेक्शन यदि लेना है तो अपने डेली अपने रिकॉर्ड तोड़ो कि आज मैंने maths के 200 क्वेश्चन किए, कल 210 किए, आज मैं 8 घंटे पढ़ा, कल 8.5 पढ़ा, कल 9 घंटे पढ़ा, आज मैंने एक्यूरेसी और बढ़ाई, आज जब मैंने 25 क्वेश्चन किए तो मेरे 18 सही थे और आज 20 सही है, आज 23 सही है। और फिर टाइम को कम लाओ, 25 क्वेश्चन, 23 क्वेश्चन 20 मिनट में सही आए, आज 18 में 17 में, धीरे धीरे हर चीज के रिकॉर्ड आपको डेली अपने तोड़ने हैं। जब डेली अपने रिकॉर्ड तोड़ के खुश हो गए उस दिन सिलेक्शन अपने आप हो जाएगा। तो दोस्तों सारी चीजें मैंने बता दी हैं आपको। कंप्लीट प्लेलिस्ट यदि मेरी देखनी है तो ये जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है इसमें जाएं, यहां से अपनी प्लेलिस्ट देख लें, ठीक है। और जैसे ही आप यहाँ लिंक लिखा हुआ है फॉलो राजेश कुमार, यहाँ क्लिक करोगे तो Unacademy पर मेरी प्रोफाइल मिल जाएगी, यहाँ पे फॉलो कर लेना। और फॉलो करने के बाद यहाँ एसएससी एग्जाम में क्लास आपको मिल जाएगा शाम को 9 बजे, और शाम को 9 बजे 6 जुलाई से नया बैच आ रहा जीरो से एकदम, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। कैसे करना है, Unacademy ऐप डाउनलोड करना, गेट सब्सक्रिप्शन पे जाना, 24 मंथ पे क्लिक करके कोड लगा देना NEHRA10, और ये कोड लगाकर ये कोड लगाकर ज्वाइन करना। ये फीस जो तीन सौ पच्चीस रुपए पर मंथ दिखाई दे रही है, इसमें भी टेन परसेंट में ऑफ हो जाएगा, फोर मंथ एक्स्ट्रा मिलेंगे। और एसएससी कैटेगरी के जितने भी फैकल्टी हैं, रीजनिंग, maths, इंग्लिश, जीके, वो आपके लिए सब सबके बैच आपके लिए फ्री रहेंगे। ठीक है, तो क्लास कैसी लगी? अच्छी लगी तो उन स्टूडेंट्स को जिनको इनकी आवश्यकता है इन क्लासेज की, जरूर उस तक पहुंचाएं। आप लोगों का धन्यवाद, thank you. और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you दोस्तों।